धार जिले के निसरपूर में आंगनवाडी केंद्र पर लापरवाही का मामला सामने आया है जहां दोपहर एक बज़े तक भोजन नहीं मिलने से बच्चों ने आंगनवाडी जाना बंद कर दिया है वहीं जिम्मेदारों के उदासी इन रवये पर अभिभावग में एक खासी नाराज़ी देखने को मिल रही है धार जिले के निसरपूर में संचारित आंगनवाडियों में दिन के एक बज़े तक भी भोजन नहीं पहुंसता है और किसी दिन तो पहुंसता ही नहीं है सोंवार को हमने निसरपूर के कोटडा बसाहट इस्थित दो आंगनवाडियों का जाय सा लिया जिसमें तीन वर्ष से लेकर छे वर्ष तक के लगभग सत्तर बच्चे रेजिस्टर में दर्ज है लेकिन दोनों आगनवाडियों में केवल 6 बच्चे मौजूद थे जिसका कारण पूछने पर आगनवाडी कारेकरताओं ने बताया कि बच्चे सुबह 9 बजे आ जाते हैं लेकिन भोजन कई बार लेट होने की कारण बच्चे आगनवाडी से चले जाते हैं यहां की जो खाना बनाने की खाना बना कर लाने वाली जो एजनसी है और एजनसी के जो लोग है उनके दुआरा अभी 12 बजे का समय होने को आया है अभी तक भोजन बच्चों के लिए नहीं आया है और उसी कारण दिनों दिन बच्चों की संख्या अंगनवाडी केंद्रों में लगबग 10% पे आ गई है यहां भी बहुत सारे बच्चे दो अंगनवाडिया एक साथ संचालित होती है लेकिन आप देख सकते हैं बच्चों की संख्या कितनी है इहां आगनवाडिया संचालित होती है, अभी एक बचकर दस मिनीट का समय हो गया है और बच्चों का भोजन अभी आया है, आप देख सकते हैं, सुबर 9 वज़े से बच्चे आगनवाडियों में आकर बेटते हैं और भोजन अभी लगबग एक बचकर 10 मिनीट हो चुके हैं और इस समाई पर बच्चों को भोजन मिल रहा है साथ ही ये बच्चों की संख्या कम होने का में कारण ही भोजन समाई से नहीं आना है और दूसरा ये टीन सेड में संचालित आगनवाडी केंद्र हो रही है जो लगबक 5 साल से 2017 से लेकर अभी तक डूब ग्राम से यहां सिप् आप जो भोजन समय पर नहीं आ पार है तो वह क्या कारण है और बच्चों की जो संख्या है तो आपने मेरे फोन के उपर ही बता है कि मैंने उनको लिए के लिए बुलाया था तो जानकारी लेने के लिए वह आया था तो कम से कम बच्चों को भोजन दे के तो बच्चों की संख्या भोजन की वज़े से मैडम केवल दो आंगनवाडियों में छे बच्चे हैं जो कि मेरे पास आन रिकार्ड है तो आप इस पर आप उसे बाइट लेना चाहरा हूं आप बाइट दे नहीं रहे हैं तो आप आंगनवाडी में बच्चे आज इतने कम क्यों आए है हमेशा इसी परकार बच्चे कम रहते हैं दूसरा यह कि जो आंगनवाडी संचाली धो रही है टीन सेड में यह कितने समय से लगबग संचाली धो रही है आपने भवन की मांग की है फिलाल देखना होगा कि आंगनवाडी केंदर पर बढ़ती जा रही लापरवाही पर जिलापरशासन कोई एक्शन लेता है या नहीं कुक्षी से उपेंद्र कमावत की रिपोर्ट